तो नामांकन से पहले प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी का एक्स्क्लूजव इंट्रिव्यू, मेगा एक्स्क्लूजव इंट्रिव्यू, सिर्फ वसर्फ न्यूज एटीन, राजस्तान पर कुछ ही देर बाद ये शुरू होने जा रहा है, मैनेजिंग एडिटर अमिश देव इंट्रिव्यू दिया और कल वारानसी में प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी नामांकन दाखिल करेंगे, नामांकन भरेंगे और उससे पहले ये मेगा एक्स्क्लूजव इंट्रिव्यू, सिर्फ वसर्फ बैनेजिंग एडिटर अमिश देव गन के साथ दिया गया ये अब आते बताते हैं इस इंट्रिव्यू की, प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने भी बाक्तायदा इस इंट्रिव्यू को लेकर त्वीट किया और कहा कि जीत का नया रिकॉर्ड बनाने जा रहा है NDA, किस तरह से विपक्ष पर निशाना साधा, हर साल में प्रधान मंत्री बदलने की योचना यहाँ विपक्षी गडबंदन की तरफ से जी आ रही है, लेकिन कोई नेता उनके पास नहीं, तमाम मसलों पर तमाम सवालों पर जवाब नहीं ये चुनाव आपको कहां जाता हुआ दिखा है भारती जनता पार्टी हैट्रिक करेगी, करेगी और करेगी विपक्ष कहा रहा है कि 400 पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे, अब नहीं कर रहे हैं मैं देख रहा हूँ, कि ये आधी है आधी, वो नेता नहीं कर पा रहे है, वो एजन्दा नहीं कर पा रहे है एक आपका बयान था कि कॉंग्रेस अगर आई सत्ता के अंदर तो ये राम मंदर का फैसला पलट देगी ये क्या आप ये मेरा बयान नहीं है ये बयान है कॉंग्रेस के विश्वस्ता सलाकार का और उन्होंने निल्ने करके लिया है नहीं है पूरा का पूरा इस चुनाब में लगातार आपको अप्षव्ट कहे जा रहे है ऑरंग जिब कहा गया महाराश्टर के एक नेताने आपको बुरा लगता है यह आपको गुस्ता आता है जितनी घंद उछा लेगी जितना tv उछा लेगी कमल उतना ही ज़्यादा की आज हमारे साथ एक बेहत खास महमान मौजूद है और ये खास महमान भारतिय इलेक्शन यानि जो इस समय इलेक्शन सीजन है उस पे सबसे बड़ा एजेंडा है इस मेगा एस्क्लूसिफ इंट्राक्शन में मेरे साथ मौजूद है मेरे साथ इस चुनावी सीजन का सबसे बड़ा जिसे कहते हैं सबसे बड़े महमान है यानि एक मेगा एस्क्लूसिफ इंटिव्यू देने के लिए हमारे साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी समय मौजूद है मोधी जी आपका बिनंदने न्यूज 18 पे नमस्कार आपके सभी दर्शकों को भी हमारे नमस्कार तीन चरण संपूर हो चुके हैं ये चुनाव आपको कहां जाता हुआ देख रहा है खास्तों आपको तेल्गू स्रेट्स में भी वोटिंग है पहले तीन चरण के जो चुनाव हुए है उससे मैं साब देख रहा हूं कि कॉंग्रेस पार्टी कहो या उसके साथी कहो सबके सब एक प्रकार से दिशाहिन नजर आते हैं अब देख आपको कहीं पर भी इंडी अलाइंस नजर नहीं आएगा वो नेता नहीं कर पा रहे हैं वो एजन्दा नहीं कर पा रहे हैं उनको लगता है कि मोदी का घोर विरोध मोदी को गाली गलोच उसी से उनका काम चल जाएगा और वो उसी के अधार पर चुनाव जीतना चाहते हैं देश इतना बड़ा देश आज खास करके जुनाव जवान बद्दाता है वो यह हमेशा सोचता है कि पर आखिर कर इतने बड़ा देश इतनी वीवी देता है ऐसा कौन नेता है जिसको समाल पाएगा नाम बताओ इंडी एलायंस के लोग नाम नहीं बता पा रहे हैं और वो कहते हैं बाद में फिर इतना भी कहते हैं कि भी अबी एक मैंने कहीं अगबार में पड़ा वो एक ऐसी फॉर्मिला ला रहे हैं जिस फॉर्मिला में पांच साल में पांच प्रधानमंत्री हर वर्ष एक प्रधानमंत्री अगर हर वर्ष एक प्रधानमंत्री वो लाएंगे तो आप मुझे बताईए कि देश का क्या होगा अपको गाउं के लोग बढ़िया मेज़ेदार कथा सुनाते हैं कि एक बार दस किसाने खटे हुए और उन्होंने सोचा कि भाई कुछ पानी की बिना क्या होगा तो मिलकर को उन्होंने जो पानी की जांच करने वाले लोग है तो उनको बुलाया तो उसका भाई पानी तो न अब यहां तो गड़ा करो दूसरे ने कहां 10 मिटर में अब तुसरे ने कहां 10 मिटर कर लोगो 100 मिटर हो जाएगा तो पानी निकले गांगा तो पांच साल में पांच प्रधान मंत्री इतने बड़े देश को वो समझ भी नहीं पाएंगे लेकिन विपक्ष कहा रहा है कि 400 पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे अब नहीं कर रहे हैं मैं कल भी बोला हूं जी अब वो ठीक है कि उनकी चिंता यह है आकि कॉंग्रेस का एजेंडा क्या है चार सो पार कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे उनका एजेंडा नहीं कि वो कितनी सीटे जितेंगे और कैसे जितेंगे मैंने करीपरिम्दुस्तान के एक तिन चार राज बाकी है सभी राज्यों का ब्रह्मान किया है और सभी राज्यों के ब्रह्मान से मैं देख रहा हूं कि ये आंधी है आंधी बड़ी आंधी और चार सो पार बहुत आराम से देश की जनता करने वाली है विपक्स 19 से 24 में विपक्स के नाते भी विफल गया है जो लोग विपक्स के नाते भी 20 पल गये हो उनको इतना बड़े देश का कारवार कौन देगा लेकिन एक सवाल मन में आता है कि बीजेपी ने 2019 के अंदर 303 सीटे अपने दम पर पाई हिंदी भाशी राजियों में एक तरह से बहुत बड़ी सीटे भारतिय अंता पार्टी को में लेकिन इस बार क्या वो रिपीट हो पाएगा और आप देखिए जी भारती जनता पार्टी जो आप इतनी पुरानी सोच के साथ बैठे हुए हो गोवा जी कि क्या हिंदी भाशी है क्या गुजरात हिंदी भाशी है आज भार्तिय जनता पार्टी प्रटे देश में है और पूरे देश में में कह रहा हूं भार्तिय जनता पार्टी एकट्री करेगी करेगी और करेगी और ये ये मोदी कहता है इसलिए करेगी जने देश के 140 करोड देश वास्यों तैय कर लिया है इसलिए 400 पार होना है और भारतिय जनता पार्टी भी अपने सारे रेकॉर्ड तोड़ेगी और अंध्रा में आंध्रा एंध्रा एंध्रा इस चुनाओं में साउथ सबसे बड़ा सर्प्राइज देगा केरल तमिलाडू पुडिचेरी करनाटका आंध्रा तेलंगणा सभी में सभी में अितिहासिक परिवर्तन आपको नजर आएगा और बहुत बड़ी सिद्धी भारती जनता पार्टी और एंध्रा के पक्ष में रहेगी यह बिलकुल साफ नजर आता है और मैं मानता हूं कि तेलंगणा क्लीन स्विप करेगा जिन राज्यों में राज्यों के चुनाव है वहां भी जहां भारती जनता पार्टी है वो रिपीट करेगी जहां एंडी है वो नई सरकार बनेगी और इसलिए इन सभी राज्यों में सरकार बनना तय है आंद्र तिलंगणा में भी क्लीन स्विप होने वाजा है एक मैं पूरदेश घुम रहा हूं चुनाव के लिए एक चीज मैंने देखी इस चुनाव में नरेटिव बार-बार बदले पहले नरेटिव आया रिजर्वेशन का फिर आया नरेटिव की नरेटिव एक ही है और वो है फिर से एक बार मोदी सरकार जी चुनाव का नरेटिव एक है अब की बार 400 पार नरेटिव वही है लेकिन लेकिन यह लोग हताश है निरास है जो मुद्दों की तनास में है उनके लिए बार बार वो खोज रहें कैसे ठीक है कैसे लोगों के बीच में रहे इसलिए उनको यह खेल करना पड़ रहा है लेकिन वो नीचे तक लोगों को बात पहुंचा नहीं पा रहे है लेकिन उत्तर से दक्षन तक पूरफ से पश्चन तक एक नरेटिव है मोदी जी और यह हमार प्रेशर नहीं है देश की जनता का प्यार यही मेरी बहुत बड़ी शक्ति है देश की जनता के आशिरवात यही बहुत बड़ी पूंजी है और इसलिए प्रेशर मैं देख रहा हूं कि इंडी अलाइंस में है क्योंकि उनकी इंडी अलाइंस बनी नहीं पा रहा है आप बनते ही बनते देखिए केरल में जाके ले ले ٹोन का सबसे बड़ा साहती केरल में जाकर के ही उन्होंने उन पर छुरा भूँग दिया खुद चुनाव लडगे और मैने पूरे चुनाव में सबसे तीखी आलो चुनाव सबसे तीखी carbohydrate घर अगर मैंने कहीं सुनी है तो वह मैंने वाइनाड की सीट रव बहुन है जहाँ कांग्रेस के इतनी बद्धी तरीके से आलोचनावी और कॉंग्रेस ने अपने इंडिया लाइंस के साथी के खिलाप इतनी बद्धी वाजाना भोला एक आपका बयान था कि आ आई सकता के अ यह बयार है कॉंग्रेज के विश्वस्थ सलहकार का जो कॉंग्रेज के तीस साह तक और टॉप परिवार के सलहकार रहे हैं उन्होंने कहा है कि यह तैह है और उन्होंने निर्णे करके लिया हैं कि हम राम लरा को फिर से एक बार टेंट में बेज करके ही रहेंगे ये उनके सलाकार ने कहा है ये कॉंग्रेस वालोंने नेने किया है और देश पुरा भरोसा है कि इस परकार की करने की इनकी आदत है वोट बेंक की राजलिस्ते के लिए कुछ भी करना इनकी आदत है एक सवाल और हम बिहार की धर्ती पे है आर जेडी यानि लालु जी की पार्टी और कॉंग्रेस का अलाइंस है इंडिया अलाइंस देखने को मिल रहा है लालु जी ने मुस्लिम आरक्षन की बात कही है उन्हो उन्होंने आरक्षन होना चाहितना ही कहा ने उन्होंने यह कहा है पूरा का पूरा मतलब SC, ST, OBC उनको जो आरक्षन है वो अब मुसल्मानों को देना चाहिए और संबिधान सभाने कंभीर चर्चा करके ताय किया था कि इस देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए बाबा साब अमबेड करके भी विचार बहुत पस्ट रहे हैं कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए पंडित नहरू भी इसी विचार के थे लेकिन उसके बावजुद भी राजनीती और सत्ता की भूख ने इनको इतना नीचे गिरा दिया है कि वो दे काना के सीम है रिवन्त रेड़ी उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था नहीं हुआ था वो पूछ रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसको देश की सेना के प्रति है नफरत का भाव पड़ा हुआ है और इसलिए है देश के सेना नायक को उन्होंने ए प्विक्षा कर सकता ह। पाकिस्तान भी स्रजीकल स्ट्राइक नहीं हुए ऐसा कहता नहीं है पाकिस्तान भी नहीं वहाता है अगर हमारी बात नहीं माननी है, हमारी देश की सेना की बात नहीं माननी है, इस चुनाब में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं, महाराष्टर के नेता ने एक और पक्षी नेता ने आपको तुगलक का फिर उसके बाद ताना शाह का आपको बुरा लगता है, आपको गुस्ता आता है इस पर भाई देखिए हम तो कामदार है, बेनामदार है और हम कामदार लोग जरम से घालीया सुन्शून करके बढ़े हुए हैं, लुगों के लाते, खाते, खाते, बढ़े हुए हैं, और इसलिए इन चीजों का मन पर लेते नहीं है, हम एक प्रगार से घाली परूप बन गए हैं और मैं तो कहता हूँ, लोग मुझे कभी कुछते, मोदी जी आपके इतनी बड़ी एनर्जी का रहश्य क्या है, तो मैं कभी मजाग से कहता हूँ, कि मैं डेली दो किलो गाली खाता हूँ, और उसी से मुझे उर्जा मिलती है, देकि मेरी एक बहुत पुरानी कवीता है, मुझ कि मुझे जो पत्थर फाइकते हैं, मैं उन्ही पत्थरों से पत्थी बना देता हूँ, और मैं उसी से उपर चड़ जाता हूँ, अब दूसरा मैं कहता हूँ, जितनी घंद उचा लेंगे, जितना कीचड उचा लेंगे, कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा। एक सवाल आखरी यह है कि माताओ भेनों का आप से एक विशेश लगा वे, कल हम बंगाल का वीडियो देख रहे थे, उस बंगाल के वीडियो के अंदर महिलाएं, मतलब उनके आँखों में आसु आ रहे हैं, एक इमोशनल कनेक्ट जो है, इसको परधान मंत्री जी आप किस तरह से देखते हैं, तो कि यह बहुत बड़ा एमोशनल कनेक्ट है, बहरबानी करके, इन माताओं बेहनों का आशिरवात है, इसको राजनीती के तरह से मत दोगी है, यह भावात्मक विशे हैं, और मैं मानता हूँ, कि मेरे देश का कल्यान करने के लिए, मेरी मात्रु शक् करना चाहिए, नारी शक्ति को बढ़ावा देना चाहिए, तो मैं बड़ी सद्धा से एक पूजा भाव से काम कर रहा हूँ, कृपा करके इसको राजनीती के तराज़ी से मत थोलिए, और मैं चाहता हूँ, मैं वैसा ही, बड़ी बक्ती भाव से इस देश की माताओं की सेव करूं, इस देनों की सेवा करो, इस देश की बेटिऊं की सेवा करो, जो फर्स्त टाइम वोटर है, उसको की आपका मेसेज के ऑगा पधान मंत्री मोजी ? मेरा उनके लिए कोई मेसेज नहीं है मुझे तो देश की युवां का मैसेज चाहिए मैं देश की युवां की स्चाहन कांख्षा के अनुसार चाहिए क्यों वोट करें देश बनाना चाहता हूं हमने अभी जो पेंटी फोर्टी सेवन बनाया करी 35 लाख नव जवानों से मैंने फिड़ बैक लिया है और मैं अभी 100 दिन का कारकम बनाया हूं जी मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं 125 दिन का बनाओं और मैं 25 दिन जो है उसके लिए देश के युवाओं को पूछने वाला हूं यह पचीस दिन के लिए उनके क्या सुझाव है कौन से काम मैं पहले करूं तो मैं इस प्रगारते देश के युवाओं को उनके आशा अकांक्षा के नुकार देश चला जाता है आपका कोई बेस्ट दोस्त है जिसके साथ दिल की बात करते हैं इतनी उर्जा आप कहां से लेकर आते हैं धन्यवाद जी धन्यवाद प्रधानमती मोजी तो नामांकन से पहले प्रियाम का धमाकेदार इंटर्व्यू आपने देखा जिसमें न्यूज 18 से प्रियाम बोले कि इंडिया गटबंदन पर प्रियाम का प्रहार भी आया और साथ ही साथ ये बोलते वे नजर आए कि कॉंग्रेस पूरी तरह से दिशाहीन है गटबंदन का नेता ही नहीं तै है वो एजेंडा ही नहीं तै कर पा रहे हैं पांच साल में पांच प्रधानमंत्री का फॉर्मूला है इंडिया गटबंदन के पास पूरे देश में पक्ष है वो दिशाहीन है विपक्ष में पांच साल के पियम का फॉर्मूला है हर एक साल के बाद देश को नया फृधानमंत्री का चेहरा देखने को मिलेगा पियम ने ये भी साथी बोला कि पूरा देश का जो महाल है वो भगवामय है विजेपी के पक्ष में आंधी चल कि पूरी तरीके से दिशाहीन है कॉंग्रेस तो ये तमाम बड़े स्टेट्मेंट्स दिये गए जब म्यूज 18 पर मेगा एक्स्क्लूजिव इंटर्व्यू कंड़क्ट हुआ प्यम मोदी का और ये एक्स्क्लूजिव इंटर्व्यू में प्यम मोदी ने विपक्ष को उपर जम कर प्रहार किया तो वहीं जनता से प्यार की बात भी की उन्होंने साफ तोर पर कहा कि जो कि जो कि जो मुद्दे गंभीर हैं जो मुद्दे महिलाओं से जुड़े हैं जो भावनात्मक हैं उससो राजनीती नहीं करनी चाहिए हुआ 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 है